इंदौर के एरोड्रम थाना क्षेत्र में चोरी की सनसनीखेज घटना सामने आई है, जहां बदमाशों ने एक के बाद एक तीन घरों को निशाना बनाया और नकदी सहित आभूषण लेकर फरार हो गए। आरोपियों ने पुलिस को चकमा देने के लिए शेरवानी पहनते ताकि पकड़े जाने पर शादी समारोह में आने या जाने का बहाना बताकर बचा जा सके। फिलहाल पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है और जल्द गिरफ्तार करने का दावा किया है।
पिछले हफ्ते एरोड्रम थाना क्षेत्र में एक ही दिन में तीन गृहभेदन की घटनाएं हुई थी, जिसमें तीन अलग-अलग घरों से रात में चोरी हुई थी, जिसमें अलग-अलग मशरूका गया था। तब हमने एक स्पेशल टीम गठित की थी इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि क्योंकि एक ही जगह एक ही समय में तीनों घटनाएं हुई हैं आसपास के समय में, तो ऐसा संभवतः लगा था कि एक ही गैंग के द्वारा ये पूरी घटनाएं कारित की गई हैं। इसमें अभी तक जो जानकारी सामने आई है उसमें सीसीटीवी फुटेजेस, मोबाइल के डिटेल्स, उसमें ये पता चला है कि जो इसमें आरोपी हैं वह ड्रग्स के नशे में और अमूमन ड्रग्स खरीदने के लिए उनको पैसे की ज़रूरत थी, इस चक्कर में उन्होंने ये पूरी कार्रवाई करी। उन्होंने पहले पहले घर में घुसे जहां गृहभेदन किया, वहां पर जाके उन्होंने अपने कपड़े बदले। कपड़े बदलने के बाद उन्होंने वहां पर, क्योंकि वो शादी का माहौल था उस समय घर में, तो पहले वहां पर जो दूल्हे की शेरवानी थी उसको धारण किया, वहां से सोने के जेवरात, पैसे, अन्य इत्यादि चुराया। उसके बाद उन्होंने दो अन्य घरों में जाके गृहभेदन किया। यहाँ से इन तीनों प्रकरणों में अलग-अलग करीबन सत्तर हजार रुपये से अधिक राशि नगद चोरी हुई थी। गहने जेवरात थे, क्योंकि शादी का माहौल सीजन चल रहा है, घरों में शादी के लिए लोग गहने इकट्ठा कर रहे हैं। इसके साथ ही फरियादी के मोबाइल फ़ोन थे। ये सब चीज़ों को, तो इन सभी चीज़ों से हमने अब शुरू की है। इसमें बहुत जल्द हमने पूरी गैंग को पकड़ के इनके ऊपर कार्रवाई करने वाले हैं। इसमें अभी जो टीम लगी हुई है वो बहुत नज़दीक पहुंच चुकी है और हो सकता है आज शाम तक इसमें गिरफ्तारी भी हो जाए।
कपड़े कपड़े चुराने का क्या उद्देश्य रहता था सर इनका?
कितने इनका कपड़े चुराने का उद्देश्य जो अभी तक सामने आया है वो ये था कि क्योंकि शादी का सीजन चल रहा है, मान लीजिए किसी पुलिस चेकिंग में रात्रि गश्त में पुलिस वाहन के द्वारा रोक लिया जाता है, तो इनके पास एक अच्छा बहाना होता कि हम शादी से आ रहे हैं या किसी शादी में जा रहे हैं। तो उस धारणा से या वो चीज़ इन्होंने मन में सोच के उन्होंने शादी के कपड़े, शेरवानी इत्यादि चुराया था। इसमें आ, सम, जो अभी तक समझ में आया है, इसमें तीन लोगों की ये गैंग थी जो ऑपरेट कर रही थी। इसमें जो आरोपी हैं उसमें एक जो प्रथम हमारा सस्पेक्ट है वो आकाश परिहार है, जो कि विशाल पैलेस बाणगंगा थाना क्षेत्र में रहने वाला है। अभी हमें जो जानकारी मिली है इसका पूर्व आपराधिक रिकॉर्ड भी है। ये कसीनो।
इंदौर से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट।